मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार इस समय आप 2021 की विदाई और 2022 के स्वागत की तैयारी में जुटेई होंगे नए साल पर हर व्यक्ति, हर संस्ता आने वाले साल में कुछ और बहतर करने, बहतर बनने के संकल्प लेते हैं पिछले साथ सालों से हमारी ये मन की बात भी व्यक्ति की, समाज की, देश की अच्छाईयों को उजागर कर और अच्छा करने, और अच्छा बनने की प्रेणा देती आई हैं इन साथ वर्षों में मन की बात करते हुए, मैं सरकार की उपलब्धियों पर भी चर्चा कर सकता था, आपको भी अच्छा लगता, आपने भी सराहा होता, लेकिन ये मेरा दस्रकों का अनुभव है, कि मिडिया की चमक दमक से धूर, अखबारों की सुर्खियों से धूर, को खपा रहे हैं, वो देश की आने वाली पीडियों के लिए अपने प्रयासों पर अजी जान से जुटे रहते हैं, ऐसे लोगों की बात बहुत सुकुन देती हैं, गहरी प्रेणा देती हैं, मेरे लिए मन की बात हमेशा से ऐसे ही लोगों के प्रयासों से भरा हुआ, खिला ह हुआ सजा हुआ एक सुन्दर उपवन रहा है और मन की बात में तो हर महीने मेरी मसकत ही इस बात पर होती हैं इस उपवन की कौन सी पंखुडी आपके बीच लेकर क्या हूं मुझे खुशी है कि हमारी बहुरत नावसुंध्रा के पुन्यकारियों का अभीरल प्रवा निरंतर बहता रहता है और आज जब देश अम्रित महोत्सों मना रहा है तो जो जन शक्ती है जन जन की शक्ती है उसका उलेक उसके प्रयास उसका परिश्रम भारत के और मानुता के उज्वल भविश के लिए एक तरह से गारंटी देता है साथियों ये जन शक्ती की ही ताकत है सबका प्रयास है कि भारत सो साल में आई सबसे बड़ी महामारी से लड़ सका हम हर मुश्किल समय में एक दूसरे के साथ एक परिवार की तरह खड़े रहे अपने महले या शहर में किसी की मदद करना हो जिससे जो बना उससे ज्यादा क करने की कोशिश की आज विश्व में वैक्सिनेशन के जो आकड़े हैं उनकी तुलना भारत से करें तो लगता है कि देश ने कितना अभूत पूर्व काम किया कितना बड़ा लक्षा हसिल किया है वैक्सिन की 140 करोड डोच के पढ़ाव को पार करना प्रत्य भारत्वासी की उपलब्दी है ये प्रत्य एक भारतिय का व्यवस्था पर भरोसा दिखाता है विज्ञान पर भरोसा दिखाता है वज्ञानिकों पर भरोसा दिखाता है और समाज के प्रति अपने दाइत्वों को निभार है हम भारतियों के इच्छा शक्ति का प्रमान भी है लेकिन साथिय हमें ये भी ध्यान रखना है कि कोरोना का एक नाया वेरियंट दस तक दे चुका है पिछले दो वर्षों का हमारा अनुव हो है कि इस 22 विक महामरी को परास करने के लिए एक नागरिक के तोर पर हमारा खुद का प्रयास बहुत महत्मपून है कि जो नया आमिकरोन वेरियंट आया है उसका अध्यन हमारे वेज्यानिक लगातार कर रहे हैं हर रोज नया डेटा उन्हें मिल रहा है उनके सुझाओं पर काम हो रहा है ऐसे में स्वयम की सजगता स्वयम का अनुशासन कोरोना के इस वेरियंट के खिलाब देश की बहुत बड़ी शक्ती है हमारी सामुहिक शक्ती ही कोरोना को परास्त करेगी इसी दाइत्वबोत के साथ हमें 2022 में प्रवेश करना है मेरे प्यारे देश्वास्यों महाभारत के युद्ध के समय भगवान सरी कृष्ण ने अर्जुन को कहा था नभहस पुर्षम दिप्तम याने गर्व के साथ आकास को छुना ये भारतिय वायू सेना का आदर्श्वाक्य भी है माभारती की सेवा में लगे अनेक जीवन आकास के इन बुलंदियों को रोज करवसे छूते हैं हमें बहुत कुछ सिखाते हैं ऐसा ही एक जीवन रहा ग्रूप केप्टन वरुन सी का वरुन सी उस हेलिकॉप्टर को उड़ा रहे थे जो इस महीने कमिन नाडू में हादसे का शिकार हो गया उस हादसे में हमने देश के पहले सिडियेस जनरल बिपी नरावत और उनकी पत्नी समेत कई वीरों को खो दिया वरुन सी भी मौच से कई दीन तक जाबाजी से लड़े लेकिन फिर वो भी हमें छोड़ कर चले गए वरुन जब अस्पताल में थे उस समय मेरे सोशल मीडिया पर कुछ ऐसा देखा जो मेरे रदे को छू गया इस साल अगस्त मही उन्हें शौरिश चक्र दिया गया था इस सम्मान के बाद उन्होंने अपने स्कुल के प्रिंसिपल को एक चिठी लिखी थी इस चिठी को पढ़कर मेरे मन में पहला विचार यही आया कि सफलता के सिर्ष पर पहुँचकर भी वे जड़ों को सीचना नहीं भूले दूसरा कि जब उनके पाँ सेलिबरेट करने का समय था तो उन्होंने आनी वाले पीडियों की चिंदा की वो चाहते थे कि जिस कुल में वो पढ़े वहां के विध्यार्थों की जिंदगी भी एक सेलिबरेशन बने अपने पत्र में वरुनसिजी ने अपने पराक्रम का बखान नहीं किया बलकी अपनी असफलताओं की बात की कैसे उन्होंने अपनी कम्यों को काबिलियत में बढ़ला इसकी बात की इस पत्र में एक जगे उन्होंने लिखा है इस ओके टुबी मीडियोकर not everyone will excel at school and not everyone will be able to score in the 90s if you do it is an amazing achievement and must be applauded however if you don't don't think that you are mean to be mediocre you may be mediocre in school but it is by no means a measure of things to come in life find your calling it could be art music graphic design literature etc whatever you work towards be dedicated do your best never go to bed thinking I could have put in more efforts साथ्यों आवसत से असाधान बनने का उनर जो मन्त दिया है वो भी उतनाही महत्वकुन है इसी पत्र में वरुन सी ने लिखा है never lose hope never think that you cannot be good at what you want to be it will not come easy it will take sacrifice of time and comfort I was mediocre and today I have reached difficult milestone in my career do not think that 12th board marks decide what you are capable of achieving in life believe in yourself and work towards it वरुन ने लिखा था कि अगर वो एक भी स्टूडन को प्रेणा दे सके तो ये भी बहुत होगा लेकिन आज मैं कहना चाहूँगा उन्होंने पूरे देश को प्रेणित किया है उनका लेटर भले ही कि एवल स्टूडन से बात करता हो लेकिन उन्होंने हमारे पूरे समाज को संदेश दिया है साथियों हर साल मैं ऐसे ही विशहों पर विध्यार्शियों के साथ परिक्षा पर चर्चा करता हूँ इस साल भी एक्जाम से पहले मैं स्टूडन्स के साथ चर्चा करने की प्लानिंग कर रहा हूँ इस कारकम के लिए दो दिन बात 28 दिसम्बर से mygod.in पर रजिस्टेशन भी शुरू होने जा रहा है यह रजिस्टेशन 28 दिसम्बर से 20 जनवरी तक चलेगा इसके लिए क्लास 9 से 12 तक के स्टूडन्स, टीचर्स और पैरेंट्स के लिए ओनलाइन कंपोडिशन भी आउजित होगा मैं चाहूंगा कि आप सब इसमें जरूर हिसा ले आप से मुलाकात करने का मौका मिलेगा हम सब मिलकर परिक्षा, केरियर, सफलता और विद्यारती जीमन से जुड़े अनेक पहलो उपर मन्थन करेंगे मेरे पैरे देश्वासियों मन की बात में अब मैं आपको कुछ सुनाने जा रहा हूं जो सरहत के पार कहीं बहुत दूर से आई है ये आपको आनदित भी करेंगी और हैरान भी कर देंगी बांदे मादरा बांदे मादरा शुचला शुबला मलेच शीर कला शुचला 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 2020 से शुचला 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 बांदे मादरा सुपले चोश्चला शुचल's दोलन वैं-द्वा stad्व भी कुचला पस्ाभ मुझे पूरा विश्वास है कि ये सुनकर आपको बहुत अच्छा लगा होगा गर्व की अनुभुती हुई होगी बंदे मात्रम में जो भाव नहीत है वो हमें घर्व और जोश से भर देता है साथियों आप जरूर सोच रहे होंगे कि आखिर ये खुबसरत विडियो कहां का है किस देश से आया है इसका जवाब आपके हरानी और भड़ा देगा बंदे मात्रम पस्तुत करने वाले ये स्टूडन्स ग्रिस के हैं वहाँ वे इलिया के हैस्कूल में पढ़ाई करते हैं इन्होंने जिस खुबसूरती और भाव के साथ बंदे मात्रम गाया है वो अद्भूत और सरानी है ऐसे ही प्रयास दो देशों के लोगों को और करिब लाते हैं मैं ग्रिस के इन छात्र छात्राओं और उनके टीचस का अभिनंदन करता हूँ आज हादी के अमृत महोत सब के दोरान किये गए उनके प्रयास की सराना करता हूँ साथियों मैं लखनव के रहने वाले निलेश जी की एक पोस्की भी चर्चा करना चाहूँगा निलेश जी ने लखनव में हुए एक अनूठे ड्रॉन शो की बहुत प्रसंशा की है ये ड्रॉन शो लखनव के रेसिदेंसिक शित्र में आयुजित किया गया था 1857 के पहले स्वतंतरता संग्राम की गवाही रेसिदेंसी की दिवारों पर आज भी नजर आती है रेसिदेंसी में हुए ड्रॉन शो में भारतिय स्वतंत्रता संगराम के अलग-अलग पहलूंगों को जीवन्त बनाया गया चाहे चावरी चावरा आंदोलन हो काकोरी ट्रेन की घटना हो या फिर नेताजी सुभास बाबु का अधम्य साहस और पराक्रम इस ड्रॉन सो ने सबका दिल जीत लिया आप भी इसी तरह अपने शहरों के गावों के आजहादी के अंदोलन से जुड़े अनिश्टे पहलूंगों को लोगों के सामने ला सकते हैं इसमें टेक्नलोजी की भी खूब मदर ले सकते हैं आजहादी के अमृत महोत्सव हमें आजहादी की जंग की स्मृतियों को जीने का आउसर देता है उसको अनुभव करने का आउसर देता है ये देश के लिए नए संकल्प लेने का कुछ कर गुजरने की इच्छा सकती दिखाने का प्रेरक उत्सव है प्रेरक आउसर है आईये स्वतंत्रता संग्राम की महान विभितियों से प्रेरित होते रहें देश के लिए अपने प्रयास और मजबूत करते रहें मेरे पहरे देश्वासियों हमारा भारत कई अनेक असाधारन प्रतिभाओं से संपन्न है जिनका कृतित्व दूसरों को भी कुछ करने के लिए प्रेरित करता है ऐसे ही एक व्यक्ति है तेलंगना के डॉक्टर कुरेला विठलाचारिय जी उनकी उम्र 84 साल है विठलाचारिय जी इसकी मिसाल है कि जब बात अपने सपने पूरे करने की हो तो उम्र कोई माइने नहीं रखती साथियों विठलाचारिय जी की बचपन से एक इच्छा थी कोई एक बड़ी सी लाइबरेरी खोले देश तब गुलाम था कुछ परिस्तितियां ऐसी थी कि बचपन का वो सपना तब सपना ही रह गया सभय के साथ बिठलाचारिय जी लेक्चरर बने तेलूगु भाषा का गहन अध्यन किया और उसी में कई सारी रचनाओं का स्रजन भी किया छे साथ साल पहले वो एक बार फिर अपना सपना पूरा करने में जूटे उन्होंने खुद की किताबों से लाइबरेरी की शुरुवात की अपने जीवन भर की कमाई इसमें लगा दी दीरे दीरे लोग इससे जूडते चले गए और योगदान करते गए यदादरी भूमनागिरी जिले के रमन्ना पेट मंडल की इस लाइबरेरी में करीब दो लाग पुस्तके हैं विठला चारी जी कहते हैं कि पढ़ाई को लेकर उन्हें जिन मुश्किलों का सामणा करना पड़ा वो किसी और को न करना पड़े उन्हें आज ये देखकर बहुत अच्छा लगता है कि बड़ी संख्या में स्टूडन्स को इसका लाब मिल रहा है उनके प्रयासों से प्रेडित होकर कई दूसरे गाउं के लोग भी लाइबरेरी बनाने में जूटे हैं साथियों किताबे सिर्फ ग्यानी नहीं देती बलकि व्यक्तितों भी सवारती है जीवन को भी घड़ती है किताबे पड़ने का शौक एक अधबुत संतोष देता है आज कल मैं देखता हूं कि लोग ये बहुत गर्व से बताते हैं कि इस साल मैंने इतनी किताबे पड़ी अब आगे मुझे ये किताबे और पड़नी है ये एक अच्छा ट्रेन है जिसे और बढ़ाना चाहिए मैं भी मन की बात के स्रोताओं से कहूंगा कि आप इस वर्ष की अपनी उन पांच किताबों के बारे में बताएं जो आपकी पसंदीदा रही है इस तरह से आप 2022 में दूसरे पांठकों को अच्छी किताबे चुनने भी मदर कर सकेंगे ऐसे समय में जब हमारा स्क्रीन टाइम बढ़ रहा है बुक रीडिंग अधिक से अधिक पॉपलर बने इसके लिए भी हमें मिलकर प्रयास करना होगा मेरे प्यारे देश्वासियों हाली में मेरा ध्यान एक दिल चस्प प्रयास की और गया है ये कोशिश हमारे प्राचिन ग्रंतों और सांस्कृतिक मुल्यों को भारती नहीं बलकि दुनिया भर में लोप्रिय बनाने की है पूने में भंडार कर ओरियंटल रिसर्च इंस्टिटूट नाम का एक सेंटर है इस संस्थान ने दूसरे देशों के लोगों को महाभारत के महत्वत से परिचित कराने के लिए ओनलाइन कोर्स शुरू किया है आप ये जानकर हरान रह जाएंगे कि ये कोर्स भले अभी शुरू किया गया है लेकिन इसमें जो कंटेंट पढ़ाय जाता है उसे तयार करने के शुरुवात सो साल से भी पहले हुई थी जब इंस्टिटूट ने इस से जुड़ा कोर्स शुरू किया तो उसे जबर्दत रिस्पॉंस मिला मैं इस शांदार पहल के चर्चा इसलिए कर रहा हूँ ताकि लोगों को पता चले कि हमारी परंपरा के विभिन पहलूँ को किस प्रकार मोडन तरीके से प्रस्तुत किया जा रहा है साथ समंदर पार बैठे लोगों तक इसका लाप कैसे पहुँचे इसके लिए भी इनोवेटिव तरीके अपनाए जा रहे हैं साथियों अज दुनिया भर में भारत ये संस्कृति के बारे में जानने को लेकर दिल्चस्पी बढ़ रही है अलग-अलग देशों के लोग ना सिर्फ हमारी संस्कृति के बारे में जानने के लिए उत्सुक हैं बलकि उसे बढ़ाने में मदद कर रहे हैं ऐसे ही एक व्यक्ति है सर्बियन स्कॉलर डॉक्टर मोमीर निकीच इनोंने एक बाइलिंग्वल संस्कृत सर्बियन डिक्षनरी तियार की है इस डिक्षनरी में शामिल किये गए संस्कृत के सत्तर हजार से अधिक शब्तों का सर्बियन भाषा में अनुवात किया गया है आपको यह जानकर और भी अच्छा लगेगा कि डॉक्टर निकीच ने सत्तर वर्ष की उम्र में संस्कृत भासा सीखी है वे बताते हैं कि इसकी पिर्णा उन्हें मात्मा घादी के लेखों को पढ़कर मिली इसी प्रकार का उधार मंगोलिया के 93 साल के प्रफिसर जे गेंदे धरम का भी है पिछले चार दसकों में उन्होंने भारत के करीब 40 प्राचिन ग्रंतों महा का व्योग और रचनाओ का मंगोलियन भाषा में अनुवात किया है अपने देश में भी इस तरह के जज़बे के साथ बहुत लोग काम कर रहे हैं मुझे गोवा के सागर मुले जी के प्रयासों के बारे में भी जानने को मिला है जो सेंक्णों वर्ष पुरानी कावी चित्रकला को लुप्त होने से बचाने में जूटे हैं कावी चित्रकला भारत के प्राचिन इतिहास को अपने आप में समेटे हैं दरसल काव का अर्थ होता है लाल मिट्टी प्राचिन काल में इस कला में लाल मिट्टी का प्रयोग किया जाता था गोवा में पुर्दगाली शासन के दोरां वहां से पलायन करने वाले लोगों ने दूसरे राज्यों के लोगों का भी इस अद्भुत चित्रकला से परिचे कराया समय के साथ ये चित्रकला लुप्त होती जा रही थी लेकिन सागर मुलेजी ने इस कला में नई जान फुंक दी है उनके इस प्रयास को भरपुर सरहाना भी मिल रही है साथियों एक छोटी सी कोशिश एक छोटा कदम भी हमारी समरुद कलाओं के रक्षन में बहुत बड़ा योगदान दे सकता है अगर हमारे देश के लोग ठान ले तो देश भर में हमारी प्राचिन कलाओं को सजाने समवारने और बचाने का जिजबा एक जनांदरुन का रूप ले सकता है मैंने हां कुछी प्रयासों के बारे में बाग की है देजभर में इस तरह के अनेक प्रयास हो रहे हैं आप उनकी जानकारी नमोएप के जरीये मुझ तक जरूर पहुँचाएं मेरे पैरे देशवासियों अरुनाचल प्रदेश के लोगों ने साल भर से एक अनूठा अभियान चला रखा है और उसे नाम दिया है अरुनाचल प्रदेश एर गन सरेंडर अभियान इस अभियान में लोग स्विच्छा से अपनी एर गन सरेंडर कर रहे हैं जानते हैं क्यों ताकि अरुनाचल प्रदेश में पक्षियों का अंधादुन सिकार रुख सके साथियो अरुनाचल प्रदेश पक्षियों की 500 से भी अधिक प्रजातियों का घर है इनमें कुछ ऐसी देशी प्रजातियां भी शामिल है जो दुनिया में कहीं और नहीं पाई जाती है लेकिन धीरे धीरे अब जंगलों में पक्षियों के संख्या में कमी आने लगी है इसे सुधारने के लिए ही अब ये एरगन सरंडर अभियान चल रहा है पिछले कुछ महिनों में पहाड से मैदानी इलाकों तक एक कम्यूनिटी से लेकर दूसरी कम्यूनिटी तक राज में हर तरफ लोगों ने इसे खुले दिल से अपनाया है अरुनाचल के लोग अपनी मर्जी से अब तक सोला सो से ज़्यादा एरगन सरंडर कर चुके है मैं अरुनाचल के लोगों की इसके लिए प्रसंसा करता हूँ उनका अभिनंदन करता हूँ मेरे पहरे देशवासियों आप सभी की ओर से 2022 से जुड़े भहुत सारे संदेश और सुजावाए है एक विशे हर बार के तरह अधिकांस लोगों के संदेशों में है यह है स्वच्चता और स्वच्च भारत का स्वच्चता का यह संकल्प अनुसासंत से सजगता से और समर्पन से ही पुरा होगा हम NCC केरेट द्वारा की शुरू किये गए पूनीत सागर अभियान में भी इसकी जलक देख सकते हैं इस अभियान में तीस अजार से अधिक NCC केरेट सामिल हुए NCC के इन केरेट ने बीचीच पर सफाई की वहां से प्लास्टिक कच्रा हटा कर उसे रीसाइक्लिंग के लिए इखटा किया हमारे बीचीच हमारे पहाड यह हमारे घुमने लाइक तभी होते हैं जब वहां साफ-सफाई हो बहुत